Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी साबूदाने के पापड़ बनाने की रेसिपी। बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत ही अच्छे बनते हैं ये पापड़। आप इन्हें सालों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। आपको आज की रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपनी फ्रेंड्स और फैमिली में जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं साबूदाने के पापड़ बनाने की रेसिपी। साबूदाने के पापड़ बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है एक कप Sabudana. तो ये देखिए, आपके पास जो भी Sabudana है, छोटे साइज का या बड़े साइज का, आप उसे ले सकते हैं। अब हम इसमें पानी डाल के इसको दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे। तो इसमें हम पहले पानी डालेंगे और हल्के हाथों से हम इसे धोएंगे। तो इसका जो ये पानी है हम इसे निकाल देंगे और फिर दोबारा से हम इसमें पानी डाल के इसको धो लेंगे। तो दो से तीन बार आप इसे अच्छे से धो लीजिए। तो ये देखिए, दो से तीन बार मैंने इसे अच्छे से धो लिया है। अब आप इसमें डालेंगे एक कप पानी। एक कप Sabudana लिया था मैंने और एक कप मैंने इसमें पानी डाला है। अब आप इसे चार से पाँच घंटे के लिए भिगोकर रख दीजिए। आप इसे पूरी रात के लिए भी भिगोकर रख सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने पूरी रात के लिए इसे भिगो के रख दिया था। आप देख सकते हैं कितना फूल गया है ये और बिल्कुल भी एक्स्ट्रा पानी नहीं है इसमें, एकदम खिला खिला है। जब आप इसकी खिचड़ी बनाएं तब भी आप इस तरह भिगो सकते हैं। जितना भी आप Sabudana लें उतना ही आप उसमें पानी डाल के भिगोने रख दीजिए। तो देखिए कितने अच्छे से सॉफ्ट हो गया है ये, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है। अब एक मोटी तली की कढ़ाई में हम पाँच कप पानी लेंगे। तो आपको ये याद रखना है, जो भी बर्तन लें उसका तला मोटा होना चाहिए, वरना ये नीचे चिपक जाता है। तो ये मैंने इसमें पाँच कप पानी ले लिए हैं, ये देखिए। अब इसको हम गर्म करने रख देंगे। अगर आप इसे व्रत के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें सेंधा नमक डालिए जो आप व्रत में खाते हैं। तो आधा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। तो नमक आप थोड़ा कम ही डालें, पापड़ में थोड़ा कम ही नमक डाला जाता है। और इसमें हम डाल देंगे भीगा हुआ Sabudana और अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे। तो गैस का फ्लेम अभी हमें हाई रखना है और जैसे ही इसमें एक बॉईल आ जाएगा तो हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। तो ये देखिए, एक बॉईल आ गया है और हल्का सा ये गाढ़ा भी हो गया है, आप देख सकते हैं। गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे। इसको लगातार चलाते हुए हम पकाएंगे। पापड़ बनाने की मैंने और भी रेसिपी आपके साथ शेयर की है, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। बैटर धीरे धीरे देखिए गाढ़ा होता जा रहा है। पाँच मिनट हो गए हैं मुझे बैटर को पकाते हुए। ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया है और थोड़ा ट्रांसपेरेंट भी दिख रहा है, लेकिन अभी हम इसे थोड़ा और पकाएंगे। आप चाहें तो इसमें कुछ मसाले भी ऐड कर सकते हैं, जैसे जीरा डाल सकते हैं, चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं, बारीक करके आप हरी मिर्च को पीस के भी डाल सकते हैं। इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है हरी मिर्च का। हरा धनिया डाल सकते हैं।
तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया ये बनते हैं पापड़, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। आप इन्हें पंखे की हवा में भी सुखा सकते हैं। अगर आप धूप में सुखाते हैं तो एक से दो दिन में अच्छे से सूख जाते हैं और अगर आप इन्हें पंखे की हवा में सुखाएंगे तो इन्हें दो से तीन दिन लग जाते हैं सूखने में। ये देखिए बैटर भी अच्छे से पक गया है। तो ये अच्छे से पका है या नहीं पका है इसको भी हम अभी चेक करेंगे। तो आप कैसे पता कर सकते हैं ये ठीक से पका है या नहीं? तो हम एक प्लेट पे थोड़ा सा बैटर ऐसे गिरा के देखेंगे। ये देखिए जिस तरह आप बैटर डाल रहे हैं, जैसा आप फैला रहे हैं वैसा ही है, इधर उधर एक्स्ट्रा फैल नहीं रहा है। बैटर अच्छे से पक गया है। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। तो हल्का ठंडा होने के बाद हम एक साफ पॉलीथीन पर इस तरीके से थोड़ा बैटर डालेंगे और इसको हल्का हल्का ऐसे फैलाएंगे। ज़्यादा पतला भी हमें नहीं फैलाना है क्योंकि सूखने के बाद ये पापड़ हल्के हो जाते हैं, बहुत पतले हो जाते हैं। तो आप थोड़ा थोड़ा ऐसे बैटर डालते जाइए। इस तरह हल्के हाथों से आप थोड़ा थोड़ा फैला दीजिए। बहुत ही आसान है इन्हें बनाना। छोटे बड़े जैसे साइज़ के आपको पापड़ बनाने हैं आप बना लीजिए। तो एक कप हमने Sabudana लिया था। एक कप साबूदाने में चालीस से पचास पापड़ बन जाते हैं। तो ये मैं थोड़े बड़े बड़े बना रही हूँ, आप अगर छोटे बनाएंगे तो ज़्यादा भी बन जाएंगे। तो आप अपने हिसाब से तो छोटे बड़े जितने भी बड़े बनाने चाहें इस तरह सारे पापड़ बना लीजिए। तो ये देखिए मैंने सारे पापड़ बना के तैयार कर लिए हैं। दो से तीन दिन में ये अच्छे से सूख जाते हैं। तो मैंने अब इनको धूप में सुखाया है। आप इन्हें पंखे की हवा में भी सुखा सकते हैं। तो ये देखिए पापड़ अच्छे से सूख गए हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे बने हैं, ये एकदम ट्रांसपेरेंट हैं और कितने सुंदर लग रहे हैं। तो चलिए अब हम इन्हें फ्राई करके भी दिखाते हैं। पापड़ फ्राई करने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में हम तेल गरम कर लेंगे। तेल को हमें अच्छे से गरम करना है। तेल अच्छे से जब गरम हो जाए तो अब इसमें हम पापड़ फ्राई करेंगे। ये पापड़ फ्राई होने के बाद अपने साइज के एकदम डबल हो जाते हैं और ये देखिए बहुत ही ज़्यादा हल्के हल्के बनते हैं ये। ये देखिए आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आपको जितने ही पापड़ खाने हैं उतने ही आप फ्राई करिए और बाकी आप स्टोर करके रख दीजिए। आप सालों तक इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। ये पापड़ मार्केट के पापड़ से भी ज़्यादा अच्छे बनते हैं। ये देखिए कितने ज़्यादा हल्के हल्के बने हैं और बहुत ही ज़्यादा करारे करारे। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.